Audio Jungle.
हेलो, हाय, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी दर्शकों का स्वागत है INBCN NEWS के इस वुमेन्स डे स्पेशल श्रृंखला में। दर्शकों, जिस तरीके से वुमेन्स डे की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं जो सबका ख्याल रखती है उसका ख्याल रखना भी कहीं ना कहीं ज़रूरी है। और इसी इस बीच में बात आती है कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी की, जिसके बारे में बहुत सी महिलाओं को पता नहीं होता, लेकिन इन सारी चीज़ों की देखभाल करता है ERAVIO क्लिनिक, जिसके डॉक्टर नीरज गेचोड़े सर हमारे साथ है, जो है consultant general surgeon and cosmetic gynaecologist, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिनाउंड है। सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारा इस खास हमारी मुलाकात में। आ, सबसे पहले तो मैं जानना चाहती हूँ कि ये जो आपका ERAVIO क्लिनिक है उसके बारे में।
आ, नमस्ते nagpur. आ, सबसे पहले तो मैं सारी महिलाओं को आ, इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिन की बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ। ERAVIO क्लिनिक सेंट्रल इंडिया का सबसे पहला ऐसा क्लिनिक है जहाँ पे कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी की जाती है। अब कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी ये बहुत वियर्ड टर्म है जो साधारणतः सभी लोगों को नहीं समझ में आती। एक तो लोगों को कॉस्मेटोलॉजी समझ में आती है जो स्किन रिलेटेड होता है, या फिर गायनेकोलॉजी समझ में आता है जो बच्चे पैदा करने या डिलीवरी जिससे संबंधित है। कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी ये out of the box topic है जिसको हम सारे लोगों के बीच में लाना चाहते हैं।
मैं आपसे जानना चाहती थी कि मतलब आपने जिस तरीके से कहा कि कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी ये कहीं ना कहीं वियर्ड टर्म है, बहुत सारी महिलाओं को इस बारे में पता भी नहीं होता है कि आखिर क्या होता है। मैं जानना चाहती हूँ कि आखिर ये क्या होता है।
देखिए, कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी में बेसिकली क्या होता है, कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी में तीन चार किस्म की प्रोसीजर्स है, जिसमें एक है laser vaginal rejuvenation, radio frequency ThermiVa, HIFU, PRP. But ये की क्यों जाती है? तो आज के तारीख में कम्युनिटी में, एक मिडिल क्लास कम्युनिटी या लोअर क्लास कम्युनिटी की बात की जाए, ठीक है, बहुत सारे हायर क्लास कम्युनिटीज़ को भी ये सब सारी तकलीफें हैं। तकलीफ मेनली ये होती है कि जब भी कोई एक विमेन नॉर्मल बर्थ चाइल्ड करती है, नॉर्मली उनको बच्चा डिलीवर होता है, या फिर ऐसी औरतें जो पोस्ट मेनोपॉजल एज में है, जिनकी माहवारी बंद हो गई है, ऐसे विमेंस को वजाइनल लैक्सिसिटी आती है, यानी उनका योनि मार्ग जो है, जो उनकी मसल टाइटनेस रहता है वो टाइटनिंग नहीं रहती है, जिसके वजह से उनको योनि मार्ग से रिलेटेड कुछ तकलीफें शुरू होती है। फॉर एग्जाम्पल यूरिनरी लीकेज, जिसको हम स्ट्रेस यूरिनरी इनकंटिनेंस कहते हैं। जब भी कोई ऐसी लेडीज़ खांसती है या छींकती है या प्रोजेक्टाइल वोमिटिंग करती है तो उनकी यूरिन की कुछ मात्राएं लीक हो जाती है, जिसकी वजह से उनको बार बार यूरिन इन्फेक्शन होता है। दूसरा एक कारण है वजाइनाइटिस, रिकरेंट वजाइनाइटिस, यानी योनि मार्ग में बार बार इन्फेक्शन होना, सफ़ेद पानी जाना। और सबसे बड़ा एक कारण है इसका, that is unsatisfaction in orgasm, जो इंडिया समान कंट्री में मराइटल अफेयर्स को अनसेटिस्फाइड रखने का सबसे बड़ा रीज़न बोला जाता है। That is unsatisfaction in orgasm because of vaginal laxity. तो इन सब चीज़ों के लिए पहले सर्जरी की जाती थी, पहले इसके लिए शस्त्रक्रियाएँ की जाती थी जिसमें एनेस्थीसिया लगता था, हॉस्पिटल में एडमिट रहना होता था, दो तीन दिन के बाद डिस्चार्ज होता था, pain, down time, bed rest, ये सारी चीज़ें होती थी। लेकिन कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी की इन प्रोसीजर्स में ऐसा है कि पेशेंट को इसमें कोई भी सर्जरी नहीं होती है, ना कोई एनेस्थीसिया दिया जाता है, ना ही आपको एडमिट रहना होता है, ना ही आपको पेन होता है। आपका तुरंत आपका प्रोसीजर होने के बाद आप घर जा सकते हो और अपने काम पे लग सकते हो। लेकिन द ड्रामेटिक थिंग इज़ कि इन सब चीज़ के रिजल्ट इतने बेटर है कि आप इन सारी व्याधियों से, इन सारी चिकित्सा तकलीफ़ों से हमेशा के लिए मुक्त हो जाते हो।
पर कहीं ना कहीं सर हम ये भी देखते हैं कि ये थोड़ा सा हम कह सकते हैं सीरियस भी है, मतलब लोगों महिलाओं को इस बारे में बताना भी चाहिए, पर अक्सर महिलाएँ झिझकती है इस चीज़ को सामने लाने में। और मैं इस चीज़ का कारण जानना चाहती हूँ, मतलब क्यों अभी भी अ, महिलाओं के इस बारे में वो जागरूक नहीं है, अभी भी उनमें झिझक है, इसका इसकी वजह?
देखिए, महिलाओं का कंसेप्ट ऐसा है, जहाँ तक मैं औरतों को समझता हूँ, वो अपने काम में ही इतनी व्यस्त है, अपने परिवारों को संभालने में इतनी व्यस्त है कि वो खुद के तरफ ध्यान नहीं दे पाती है। और ये ऐसी तकलीफ़ें अगर उनको होती है तो बहुत बार ये तकलीफ़ें वो खुद पे निकाल ले जाती है, ना ही अपने किसी दोस्त से या फैमिली मेम्बर से, ना ही किसी डॉक्टर से शेयर करती है। मुझे नहीं पता ये उनको इस चीज़ को बताने में क्यों शर्म होती है, लेकिन मेरी सब सारी महिलाओं से जिनको भी ये तकलीफ़ें हैं उनसे दिली ख्वाहिश है मेरी, या मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उन सबको कि ये आप शेयर कीजिए, ये बताइए, ये वियर्ड नहीं है, ये पूरी दुनिया की लेडीज़ में ये तकलीफ पाई जाती है। बस ये है कि वेस्टर्न कंट्रीज में जो औरतें हैं, जो विमेन है, वो डायरेक्टली डॉक्टर को अप्रोच करते हैं। हमारे यहाँ ये इसका थोड़ा सा एजुकेशन लेवल बहुत कॉम्प्रोमाइज़ है, जिनकी वजह से ये ऐसी विमेन जो है, ऐसी फीमेल्स जो है डॉक्टर को अप्रोच नहीं करते। तो मेरी सारी रिक्वेस्ट, सारी लेडीज़ को रिक्वेस्ट रहेंगी कि अगर उनको ऐसी कोई तकलीफें होती है तो इस कंसर्न जो भी डॉक्टर है, ना ही सिर्फ मैं, जो भी डॉक्टर है nagpur में या बाहर बाहर, उनको जाके दिखाए, इससे इसका हल निकालिए, क्योंकि यही चीज़ें आगे जाके बहुत बड़ी बीमारी का रूप धारण कर सकती है।
मतलब कहीं ना कहीं महिलाओं को इस बारे में जागरूक होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उनको समझना चाहिए कि ये जो छोटी-छोटी चीज़ें वो निगलेक्ट करती है वो बाद में कोई बड़ी प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकती है उनके लिए। आ, सर मैं जानना चाहती हूँ, जिस तरीके से आपने बताया कि ERAVIO में कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी से जुड़ी जितनी भी समस्या है उनका निदान आ, सारी चीज़ें होती है, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि स्पेशलाइजेशन क्यों, मतलब आ, कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं शहर में ख्याति प्राप्त है ERAVIO क्लिनिक, तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि इसमें स्पेशलाइजेशन या आ, ऐसे फीचर्स ERAVIO की जो जिसके बारे में बहुत सारे दर्शकों को नहीं पता।
देखिए, ERAVIO तो सबसे पहले ERAVIO ये बेसिकली सिर्फ क्लिनिक नहीं है, it is a complete solution for men and women. और ये सिर्फ nagpur में स्थित नहीं है। ERAVIO मुंबई में स्थित है, ERAVIO nagpur में है, ERAVIO इंदौर में है, ERAVIO हैदराबाद में है और आगे भी कुछ ऐसे नई सिटीज़ में ERAVIO शुरू होने जा रहा है जो अभी इन प्रोसेस है। तो ERAVIO इसलिए स्पेशल है कि ERAVIO में जो सारी ट्रीटमेंट्स की जाती है उनकी आज के तारीख में हेल्थ केयर इंडस्ट्री में जो भी नई मॉडलिटीज़ है या जो नई मशीनरीज है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में, वो सबसे पहले बार हमने यहाँ पे लाई है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे विमेन से संबंधित हमने कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी के बारे में बात की, मेल से संबंधित ऐसी ही एक डिसीज होती है जिसको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन या प्रीमैच्योर इजैकुलेशन किया जाता है, तो इसकी सारी ट्रीटमेंट की मॉडलिटीज़ हमारे पास है। हेयर से रिलेटेड, फेस से रिलेटेड, कंप्लीट बॉडी से रिलेटेड सारी एडवांस टेक्नोलॉजीज हमारे पास यहाँ पे उपलब्ध है।
आ, कहीं ना कहीं वुमेंस डे के अवसर पर भी ERAVIO की ओर से खास विशेष तौर पर महिलाओं के लिए एक ऑफर की आ, मतलब आपने डिस्काउंट वगैरह दिया। मैं चाहती हूँ आप सभी दर्शकों को बताएं इस बारे में।
वुमेंस डे के लिए, इंटरनेशनल वुमेंस डे के लिए हमने हमारे तरफ से एक सारी महिलाओं के लिए जो हमसे बन सकता है वो हमने करने की कोशिश की है। हमने हमारे यहाँ पे जितनी भी प्रोसीजर्स है उन पे थर्टी परसेंट डिस्काउंट रखा है सारी महिलाओं के लिए टिल फिफ्टींथ ऑफ मार्च। तो सारी महिलाएं जो भी इन, ये ट्रीटमेंट्स का ऑफर, यानी ये ट्रीटमेंट्स लेना चाहती है वो डेफिनेटली हमारे यहाँ आ सकते हैं। Will definitely offer them thirty percent discount.
एक आखिरी सवाल था सर आपसे कि तमाम जितनी भी महिलाएं आपको अभी देख रही है, सुन रही है, उन्हें आप क्या कहेंगे? साथ ही जितने भी दर्शक BCN के अभी आपको देख रहे हैं उन्हें क्या कहेंगे?
देखिए, मैं महिलाओं का है ना बहुत सामने रखता हूँ अपनी ज़िंदगी में, from the beginning of my mom to everyone. महिलाएं ऐसी शक्ति है जो आपके साथ, specially in case of men, अगर मेरी बात की जाए, अगर एक महिला आपके साथ खड़ी है तो आपका काम करने का दायरा, आपकी काम करने की शक्ति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और ऐसे वक्त में अगर मुझे स्ट्रांग होना है तो मेरे साथ वाली जो महिलाएं, मेरी बहनें, मेरी माँ, जो भी लोग हैं, उनको मुझे सशक्त रखना, बीमारियों से दूर रखना, यही मेरा एम है और इसीलिए इसी चीज़ पे हमारा ERAVIO काम कर रहा है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। मतलब जिस तरीके से आपने कॉस्मेटिक गायनेकोलॉजी के बारे में बताया और आ, ये भी बताया कि किस तरीके से महिलाओं को इस बारे में जागरूक होना चाहिए, क्योंकि आ, जो छोटी-छोटी चीज़ें महिलाएं निगलेक्ट करती हैं वो बाद में एक बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, उन्हें ही समस्या हो सकती है। तो कहीं ना कहीं महिलाओं को इस चीज़ की समझने की ज़रूरत है और जिस तरीके से अगर उन्हें कोई ऐसी दिक्कत आती है, परेशानी आती है, तो उसके लिए ERAVIO क्लिनिक है ही उनकी सारी दिक्कतों को सुलझाने के लिए। तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर नीरज सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल के लिए इतना ही। तब तक के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
Audio Jungle.